अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी बहन शुमाइला इरम और आप देख रहे हैं cooking by Shumaila Iram. आज हम बनाएंगे nankhatai. ये ट्रेडिशनल Indian cookies हैं जो कि बहुत सारे तरीक़ों से बनती हैं। ये सिर्फ besan से भी बनती हैं, besan और maida से भी बनती हैं और रोट की तरह suji और maida से भी बनती हैं। लेकिन मैं इसे besan, maida और suji इन तीनों से बनाऊंगी, जो कि एक ऑथेंटिक, इजी और बेसिक रेसिपी है nankhatai की। तो चलिए हम इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। Nankhatai बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, maida 1 cup, besan half cup, suji 2 tablespoon, sugar half cup, butter या फिर घी हमने लिया है मोर देन हाफ कप, यानी आधे कप से ज़्यादा लिया है। जर्दी ली है एक अंडे की और पाव चम्मच हमने लिया है खाता सोडा और पाव चम्मच हमने लिया है Elaichi powder. चलिए अब हम इसका प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और फिर हम इसमें maida डाल देंगे। अब besan भी डाल देंगे और फिर हम इसमें suji डाल देंगे। शुगर पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही साथ हम इसमें खाता सोडा डाल देंगे और साथ ही Elaichi powder भी डाल देंगे। और इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम थोड़ा-थोड़ा Butter ऐड करेंगे और इसे Butter में गूंद लेंगे। मैंने यहाँ सॉल्टेड Butter यूज़ किया है, इसलिए मैंने इसमें सॉल्ट ऐड नहीं किया है। अगर आप अनसॉल्टेड Butter यूज़ करते हो या घी इस्तेमाल करते हो तो आप इसमें नमक को ज़रूर ऐड करें। डो हमारा तैयार हो चुका है। अब हम अवन को प्रीहीट कर लेते हैं। हम इसे 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए इक्वल हीटिंग पर सेट कर लेंगे। जब तक अवन हमारा प्रीहीट होता है तब तक हम डो के छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर इसे पेड़ों की शक्ल में तैयार कर लेंगे।
मुझे छोटे साइज़ की nankhatai पसंद है, इसलिए मैंने छोटे साइज़ के पेड़े बनाए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग साइज़ रख सकते हैं। बस हमें सेम साइज़ के बनाना है। इसी तरह हम सारे तैयार कर लेंगे और इसे एक प्लेट में रखते जाएंगे। हम पेड़ों के शेप में सारे nankhatai को तैयार कर लेंगे। अब हम इसे एग योक से यानी कि अंडे की जर्दी से कोटिंग करेंगे। हमें इसे बहुत ही लाइट हैंड से ब्रश करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा कोटिंग करोगे तो स्मेल आएगी अंडे की। ये स्टेप बहुत ज़रूरी नहीं है। हमें हल्की सी शाइनिंग के लिए हम एग योक की कोटिंग कर रहे हैं। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं और डायरेक्टली बेक कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। या फिर ड्राई फ्रूट से भी डेकोरेट करके बेक कर सकते हैं। अब हम एक अवन ट्रे लेंगे और इसमें nankhatai को रख देंगे। हमें ट्रे को बिल्कुल भी ग्रीस नहीं करना है, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें बहुत ज़्यादा Butter यूज़ किया है, जिसकी वजह से इसे ग्रीस की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप फिर भी इसे ग्रीस करते हो तो nankhatai के शेप ख़राब हो जाएंगे, ये फैल जाएगी। अब हम इसे अवन में रख देंगे। 15 से 20 मिनट लगेंगे हमें nankhatai को बेक करने में। हम इसे सेम 180 डिग्री पर इक्वल हीटिंग पर सेट कर लेंगे 20 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद आप इसे चेक ज़रूर करें और फिर उसके हिसाब से टाइम डिसाइड करें। 20 मिनट हो चुके हैं, हमारी nankhatai बन चुकी है। अब हम इसे अवन से निकाल देंगे।
अब इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। बहुत ही परफेक्ट हमारी nankhatai बेक हो चुकी है। अब हम इसे साइड पर कर देंगे और बचे हुए जो nankhatai थी हमारी उसे अवन ट्रे में रखकर उसे भी बेक कर लेंगे। ये भी बेक हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे अवन से निकाल लेंगे और प्लेट में रख देंगे। बहुत ही इजीली ये बिना किसी ग्रीसिंग के अवन ट्रे से निकल रही है। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट ये दोनों साइड से बेक हो चुकी है। अब मैं इसे तोड़कर दिखाऊंगी। इसे ठंडा होने देंगे एक से दो घंटों के लिए और जब ये अच्छे से ठंडी हो जाए तो हम इसे एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं एयरटाइट कंटेनर में। Now let me know in the comment section कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। एंड लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और हाँ, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर न्यू रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।